Hello students, welcome to NumberX. Pair of linear equation in two variable में सबसे डिफिकल्ट पार्ट स्टूडेंट्स को क्या फील होता है कि यदि दो लीनियर इक्वेशन दिए हैं, for example a one x plus b one y plus c one equal to zero and a two x plus b two y plus c two equal to zero, तब बुक में ऐसा लिखा होता है कि व्हेन lines are parallel इनके कोफिशिएंट का रेशियो बताया जाता है कि a one by a two equal to b one by b two is not equal to c one by c two. Line जब intersecting होती है तो a one by a two is not equal to b one by b two होता है, और लाइन जब coincident होती है तब होता है a one by a two equals b one by b two equals c one by c two. ये क्यों होता है, ये सबसे बड़ा क्वेश्चन है। ऐसा कंडीशन कहाँ से आया, इसका ज्योमेट्रिकल मीनिंग क्या है, इसके पीछे लॉजिक एक्चुअल में क्या है, ये आप इस वीडियो में सीखेंगे। वीडियो को ध्यान से देखिएगा क्योंकि मैं इसमें ग्राफिकल अप्रोच को यूज करने वाला हूँ। इक्वेशन है x plus y equals one, इसका ग्राफ एक straight lines हो रही है जो कि ग्रीन कलर में दिखाया गया है, और दूसरा इक्वेशन है x minus y equal to one, ये भी एक straight lines का ग्राफ है जो पर्पल कलर से दिखाया गया है। दोनों लाइंस पॉइंट पे इंटरसेक्ट कर रही हैं जिसका कोऑर्डिनेट है वन जीरो। अब इनके कोफिशिएंट के बीच का रिलेशन क्या है आप इजीली नोट कर सकते हैं। मैं आपको यहाँ पे डेमोन्स्ट्रेट कर रहा हूँ। A one by A two की वैल्यू मैं कैलकुलेट कर रहा हूँ जो कि हो जाएगा x का कोफिशिएंट पहले में वन है, दूसरे में है वन, ये हो जाएगा वन के इक्वल। फिर मैं b one by b two calculate करूँगा, मतलब y के कोफिशिएंट का रेशियो लूँगा। पहले में y का कोफिशिएंट है प्लस वन और दूसरे में है माइनस वन, जो कि आ रहा है negative one. C one by C two में ले रहा हूँ, इसमें वन बाई वन आ जाएगा। आप देख रहे हैं one is not equal to negative one है। This implies a one by a two is not equal to b one by b two. लेकिन क्या equal to c one by c two होगा ए वन बाई ए टू की वैल्यू? इसको हम लोग चेक कर लेते हैं। यहाँ पर मैं एक तीसरा ग्राफ ड्रॉ करूँगा ये शो करने के लिए कि ये कंडीशन क्या ऑलवेज ट्रू होगा। x minus y equal to two का मैं ग्राफ ड्रॉ कर रहा हूँ। यानी आप देख रहे हैं तीसरी लाइन ड्रॉ हुई है जो ब्लैक कलर में है, और यहाँ पर यदि आप रेशियो लेंगे, दूसरी वाली लाइन को जस्ट इग्नोर कर दीजिए, तो a one by a two b one by b two तो सेम रहेगा। यदि c one by c two लेते हैं तो वन बाई टू आ रहा है, यानी ये जो कंडीशन है c one by c two वाला ये मैंडेटरी नहीं है, ये इक्वल हो भी सकता है a one by a two के और नहीं भी हो सकता है, b one by b two के भी इक्वल हो सकता है और नहीं भी हो सकता है। अब parallel lines को समझते हैं।
पहली लाइन है x minus y equal to one, जो कि यहाँ पे ब्लू कलर में दिखाया गया है, और x minus y equal to two, ये है ब्लैक कलर वाली लाइन। इनमें यदि हम कोफिशिएंट को कंपेयर करते हैं, a one by a two की वैल्यू फाइंड आउट करते हैं तो one by one, b one by b two की वैल्यू फाइंड आउट करते हैं तो ये है negative one by negative one, यानी वन के इक्वल आ रहा है। यदि c one by c two आप कैलकुलेट करेंगे तो ये आता है वन बाई टू, यानी इस कंडीशन से इजीली पता चल रहा है कि parallel लाइन के केस में a one by a two equals b one by b two is not equal to c one by c two. अब है coincident lines कब होंगी, तो इसके लिए मैं आपको ये डेमोन्स्ट्रेट करूंगा। ब्लू कलर वाली लाइन को मैं लेके जाऊंगा ब्लैक कलर वाली लाइन के ऊपर, लेकिन ये कैसे जाएगा ये ध्यान दीजिए। यहाँ पर मैं जो constant term है उसकी वैल्यू मैं इंक्रीज कर रहा हूँ वन से वन पॉइंट फाइव। आप देख रहे हैं ये लाइन पास आ रही है। इसको मैं थोड़ा सा और इंक्रीज कर रहा हूँ वन पॉइंट सेवन और पास आ गई। इस तरह से यदि constant term की वैल्यू दूसरे इक्वेशन के constant term के नज़दीक लेके जाएंगे तो coincident lines फॉर्म हो जाएंगे। यानी ये parallel lines ही जब एक लाइन मूव करके दूसरे के ऊपर आ जाती है तो ये coincident lines हो जाती हैं। और ये होंगे कैसे? जस्ट constant term को आपको इंक्रीज करते जाना है और मैं वन पॉइंट नाइन कर दूंगा तो और पास आ जाएंगे। और इसको यदि आपने एग्जैक्टली टू कर दिया या वन पॉइंट नाइन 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 कर दिया तो एकदम पास आ जाएंगे। ठीक है, यहाँ पे यदि आपने टू कर दिया तो एग्जैक्टली लाइन एक के ऊपर दूसरे पे आ जाएगी। तो यदि lines coincident है तो इस केस में x का कोफिशिएंट का रेशियो इक्वल होगा y के कोफिशिएंट के रेशियो के, और constant term का भी रेशियो सेम होगा। तो ये था ग्राफिकल एनालिसिस। आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट में जरूर बताएं। यदि अच्छा लगा तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.